यहाँ एक तेंदुआ अपने बच्चे को दूध पिलाते हुए आराम कर रही होती है। शरारत बच्चा भी खेलते हुए अपनी माँ का दूध पी रहे होते हैं।
जहाँ एक
बाज शिकार की तलाश में उड़ते हुए आकर एक पेड़ पर बैठ जाता है और वह देखने लग जाता है। तभी तेंदुआ का एक बच्चा अपनी माँ की गोद से भागते हुए जंगल की तरफ़ चला जाता है। बच्चे को भागते हुए बाज पेड़ पर से देख रहा होता है। बाज तेंदुआ के बच्चे को देखते ही शिकार के लिए उड़ जाता है और बच्चा भाग रहा होता है। जहाँ बाज उड़ते हुए बच्चे की नज़दीक आकर उसे पकड़कर लेके उड़ जाता है और एक पेड़ पर लेकर बैठ जाता है। बाज तेंदुआ के बच्चे को अपने नकुले पैरों से दबोच कर उसे खाने लग जाता है। तभी तेंदुआ उसे देख लेती है। के बच्चे को खाते हुए देखते ही तेंदुआ चिल्लाते हुए अपने बच्चे की जान बचाने के लिए दौड़ते हुए आ जाती है और एक ही छलांग लगाकर पेड़ पर चढ़ जाती है। तेंदुआ पेड़ पर चढ़कर बाज को पकड़ने की कोशिश करती है। अंतिम में बच्चे को बचाने गई तेंदुआ बाज को पकड़ लेती है। तेंदुआ बाज को पकड़कर अपने जबड़ों से दबोचकर थोड़ी देर पेड़ पर ही रखती है, फिर अपने जबड़ों से दबोचकर नीचे लेके उतर जाती है और तेंदुआ बाज को मारकर खा जाती है। तेंदुआ के बच्चे का भोजन करने वाला बाज खुद ही तेंदुआ का भोजन बन जाता है। दोस्तों, इस स्टोरी से कुछ सीखा तो कृपया इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए।